Hello everyone, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम करेंगे क्लास एट्थ डीएवी की जो क्लास एट्थ की बुक है, चैप्टर नंबर सिक्सटीन है rotational symmetry. Worksheet number two करेंगे। Worksheet नंबर टू करने से पहले इससे थोड़ा पहले आपको एक टेबल दी गई है, पहले हम इसको कंप्लीट करेंगे। यहाँ पर ये टेबल है। इससे पहले देखो आपको ऊपर क्या लिखा हुआ है, line symmetry and rotational symmetry. अब हम क्या करेंगे, जैसे यहाँ स्क्वायर लिया है, यहाँ ये सर्कल के लिए इन्होंने यहाँ बनाया है, तो हम ऐसी फिगर्स लेंगे, हम उनकी देखेंगे उसमें लाइन सिमेट्री भी है या नहीं, और उसी में ही Rotational Symmetry है या नहीं। ठीक है, तो यहाँ पर इन्होंने देखो क्या किया है, हमने देखा था स्क्वायर में लाइन ऑफ सिमेट्री भी कितनी आई थी फोर, और Rotational Symmetry भी कितनी आई थी फोर, ये इन्होंने बताया है। अब इसमें हम Rotational Symmetry भी हमने इसकी फाइंड कर ली थी, ये मैं आपको पहले करवा चुकी हूँ, इससे पहले एग्जाम्पल मैंने दिए थे आपको। अब इसके बाद देखो इन्होंने बोला है सर्कल, स्क्वायर में अगर आप देखो स्क्वायर को मैं यहाँ पर देखिए, मैं आपको एक बार स्क्वायर बता देती हूँ। स्क्वायर में यहाँ देखो, यहाँ lines of symmetry one two three four, four line of symmetry है। और आ, मैंने इसको इससे पहले जब मैंने इंट्रोडक्शन करवाई थी फर्स्ट जो वीडियो आपकी, उसमें मैंने दिखाया था कि आपका स्क्वायर वन टू थ्री और फोर टाइम सेम वैसा नज़र आता है जैसे उसकी ओरिजिनल पोजीशन थी। तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन इसमें कितना आया था फोर। तो अगर आपसे कोई पूछा, आपसे पूछते हैं कि आप ऐसे ऑब्जेक्ट्स के नाम बताएँ या ऐसे पॉलीगन्स के नाम बताएँ जहाँ पर आपका और लाइन ऑफ सिमेट्री भी है और Rotational Symmetry भी है, तो स्क्वायर में आपकी लाइन ऑफ सिमेट्री भी है और इसमें आपकी Rotational Symmetry भी है। अब जो सर्कल आपका एग्जाम्पल है, इन्होंने बोला है circle is the most perfect symmetrical figure, it can be rotated its centre through an angle, any angle. इसको आप कहीं से भी रोटेट कर लो। देखो uh, मैंने आपको बोला था इसको कहीं से भी फोल्ड करो तो पूरा ओवरलैप करता है, मतलब लाइन ऑफ सिमेट्री भी है, और जितनी चाहो कहीं से भी डायमीटर पे से उसको फोल्ड कर लो, ठीक है, तो आपको लाइन ऑफ सिमेट्री मिल जाएगी। तो इनफाइनाइट लाइन ऑफ सिमेट्री आई थी। सेम ऐसे ही जैसे आप यहाँ मान लीजिए, मान लो मैंने यहाँ पर फिक्स कर दिया, जब मैं इसको रोटेट करती हूँ, मैंने थोड़ा सा रोटेट किया, सर्कल ही नज़र आ रहा है, फिर थोड़ा रोटेट करती हूँ, सर्कल ही नज़र आ रहा है, मतलब हम जरा जरा सा भी एंगल रोटेट करते हैं तो वो तो नज़र तो सर्कल ही आता है। तो इन्होंने बोला है a circle has infinite line of symmetry, a circle has rotational symmetry about around its centre for every angle. आप उसका थोड़ा सा भी एंगल चेंज करते हैं तो आपको सेम जैसी उसकी स्टार्टिंग में पोजीशन थी वैसे का वैसे नज़र आता है। तो इसमें आपकी Rotational Symmetry भी होती है और हर एक एंगल पर होती है। अब यहाँ पर ये जो आपकी एक्टिविटी शीट है ये हम कंप्लीट कर लेते हैं। Make cut outs of the following letters of English alphabet and find out how many of them have both line symmetry and rotational symmetry. किन लेटर्स में आपकी लाइन सिमेट्री भी है और Rotational Symmetry भी है, यस या नो में लिखना है। तो सबसे पहले हम जेड लेटर लेते हैं, ठीक है, जेड लेटर। आप जेड लेटर को कहीं से भी फोल्ड करो, मान लीजिए मैं इसको यहाँ बीच में से फोल्ड करती हूँ, ठीक है, क्या इसने ओवरलैप किया? यहाँ पर तो आपका डबल पेपर नहीं हुआ और ऐसे यहाँ पर भी डबल नहीं हुआ, मतलब इसमें लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है, तो हम यहाँ लिखेंगे नो, लाइन ऑफ सिमेट्री इसमें नहीं है। से अब इसका देखना है Rotational Symmetry है या नहीं। Rotational Symmetry मान लीजिए यहाँ पर मैं इसका अगर इसको सेंटर ऑफ रोटेशन ले लेती हूँ, ठीक है, यहाँ पर, ठीक है, ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, मतलब आपको जेड नज़र आए, मुझे इसमें कहीं निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है। एग्जैक्टली अगर आपको जेड नज़र आ जाए एक चक्कर पूरा होने से पहले, ठीक है, चलो मान लो मैं यहाँ ऐसे राइट कॉर्नर पे यहाँ जेड लगा, डॉट लगा रही हूँ कि यहाँ पर आपकी ओरिजिनल पोजीशन थी, ठीक है, यहाँ पर आपका डॉट आए तो वो ओरिजिनल है। मैंने इसको रोटेट किया, क्या जेड नजर, क्या ये जेड लग रहा है? नहीं लग रहा। क्या ये जेड लग रहा है? नहीं लग रहा। मैं इसको घुमाती गई घुमाती गई, ठीक है, आप यहाँ पर देखो क्या ऊपर, ऊपर वाले पॉइंट पे आपका डॉट आया है? नहीं आया, लेकिन फिर भी वो आपका जेड ही नज़र आ रहा है। एक बार नज़र आ गया, मतलब 180 के एंगल पर। फिर उसको घुमाना शुरू किया, फिर हम वापस अपना 360 डिग्री का चक्कर कंप्लीट करके आ गए हैं दोबारा, तो ये दो बार सेम नज़र आया है, तो इसमें Rotational Symmetry भी है, ठीक है, तो Rotational Symmetry है। सॉरी मैंने यहाँ दोबारा से देखें, लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है लेकिन Rotational Symmetry है जेड में। तो आप, आपके पास बहुत सारे आपको लेटर्स ऐसे मिलेंगे जिसमें लाइन ऑफ सिमेट्री नो बन रही होगी और Rotational Symmetry आ रही होगी उनकी। हमारे दिमाग में कई बार आता है कि लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है तो शायद Rotational Symmetry भी ना बने, तो थोड़ा सा आप अपना दिमाग लगाना, उसको घुमा के देख लेना, ठीक है। नेक्स्ट है लेटर एच। लेटर एच में हमारी टू लाइंस ऑफ सिमेट्री आई थी, ये थी हॉरिजॉन्टल, ठीक है, और ये थी हमारी वर्टिकल। तो इसमें टू लाइंस ऑफ सिमेट्री थी, तो लाइन ऑफ सिमेट्री है, तो हम लिखेंगे यस। अब देख लेते हैं Rotational Symmetry, मतलब इसको रोटेट करके देखेंगे, ठीक है, ये हो गया। मैं यहाँ पर इस जगह पे ऐसे डॉट लगा देती हूँ कि ये मेरी ओरिजिनल पोजीशन है, ये मैं इसका सेंटर ऑफ रोटेशन ले लेती हूँ यहाँ पर, ठीक है। मैं यहाँ पेंसिल को ऊपर से पकड़ लेती हूँ और, अ, मैं इसको घुमा के देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर राइट कॉर्नर पे डॉट लगा हुआ है, मैंने 90 डिग्री पे रोटेट किया, सेम नज़र नहीं आया। अब 180 पे रोटेट हो गया, देखो सेम लेटर एच ही नज़र आना ना, जैसे आप कैपिटल एच लिखते हो, तो एक बार सेम नज़र आ गया, 270 पे सेम नज़र नहीं आया, पूरा चक्कर कंप्लीट हो गया 360। अब दोबारा तो दो बार सेम नज़र आता है, जब वो एक बार पूरा चक्कर आप जब कंप्लीट उसका करते हो तो वो दो बार उसकी ओरिजिनल पोजीशन आ जाती है। देखो दोबारा से बताती हूँ, ये फर्स्ट पोजीशन है, ऊपर डॉट है, एक बार सेम नज़र आया, पूरा चक्कर कंप्लीट हो गया, फिर सेम नज़र आया, तो दो बार सेम नज़र आया, तो यहाँ पर Rotational Symmetry है, तो यहाँ पर यस लिखेंगे। नेक्स्ट लेटर है कैपिटल ओ, ठीक है, कैपिटल लेटर ओ जो है आपका, आप इसमें देखो यहाँ पर देखो लाइन ऑफ सिमेट्री तो थी, ठीक है, आपका लाइन ऑफ सिमेट्री मतलब यहाँ पर आप इसको कहीं से भी फोल्ड कर लो, ठीक है, आप इसको कहीं से भी आप फोल्ड कर देते तो वो सेम ओवरलैप करता था, तो लाइन ऑफ सिमेट्री है तो हम लिखेंगे येस। अब नेक्स्ट है Rotational Symmetry, ठीक है। आप अब आप यहाँ पर देखो, यहाँ पर मैंने यहाँ ऊपर डॉट लगाया, मतलब ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है। मैं इसको थोड़ा सा रोटेट करती हूँ, ठीक है, मैंने थोड़ा सा रोटेट किया, ओ ही नज़र आ रहा है, फिर से थोड़ा सा और रोटेट किया, फिर भी ओ ही नज़र आ रहा है, मतलब जो आपका लेटर ओ है उसमें भी आपकी Rotational Symmetry है, तो आप यहाँ लिखोगे यस। रोटेट करने का मतलब होता है कि आप उसको थोड़ा सा ऐसे घुमा लें। तो इसमें ये जो आपका लेटर एच और ओ है, इसमें लाइन सिमेट्री भी है और Rotational Symmetry भी, और ओ लेटर में भी लाइन और रोटेशनल दोनों है। अगर आपसे कभी पूछते हैं कि ऐसे लेटर बताओ जिसमें लाइन सिमेट्री और Rotational Symmetry दोनों आ जाते हैं, तो एच और ओ में लाइन और रोटेशनल दोनों सिमेट्री हैं आपकी। नेक्स्ट है लेटर ई। लेटर ई को अगर मैं यहाँ बीच में से फोल्ड करती हूँ, देखो ओवरलैप तो करता है, ठीक है, ओवरलैप तो करता है, तो लाइन ऑफ सिमेट्री तो है, येस लिख लेते हैं। अब Rotational Symmetry देख लेते हैं, मतलब इसको रोटेट करके देखते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको डॉट लगा लेती हूँ, कहीं पर भी हम सेंटर ऑफ रोटेशन मान लेते हैं। मान लीजिए मैं यहाँ पर इसको फिक्स करती हूँ, ठीक है, मैं रोटेट करती हूँ, मैंने यहाँ से इसको ऐसे रोटेट किया 90 डिग्री पे, ई नहीं आया, 180 पर रोटेट किया, अब भी उल्टा ई बन गया है, लेकिन मुझे तो सीधा ई चाहिए, नहीं बना। 270 पे भी नहीं बना, और फिर वापस 360 डिग्री का चक्कर ही कंप्लीट हो गया, फिर सेम नज़र आया। तो अगर 360 का चक्कर कंप्लीट होने के बाद वो सेम नज़र आता है तो हम उसमें क्या कहते हैं, उसमें Rotational Symmetry नहीं है, तो हम लिखेंगे no. Line of symmetry in capital N, capital N को जब हम इसमें कहीं से भी फोल्ड कर लो, कहीं से भी फोल्ड करो, देखो यहाँ पर पेपर डबल नहीं हुआ, यहाँ पर भी पेपर डबल नहीं हुआ, तो इसमें लाइन ऑफ सिमेट्री नहीं है, तो यहाँ लिखेंगे नो। फिर नेक्स्ट है हमारे पास Rotational Symmetry. अब इसमें देखेंगे, मान लीजिए मैं यहाँ, मैं यहाँ पर इसको सेंटर ऑफ रोटेशन करती हूँ, मैं यहाँ पर डॉट लगा देती हूँ कि ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है। यहाँ पर फिक्स किया, ठीक है, यहाँ पर इसको फिक्स कर लेते हैं, मैंने यहाँ फिक्स कर लिया, यहाँ इस कॉर्नर पे है, मैं रोटेट करती हूँ, ऐसे रोटेट करते ही हो गया 90, एन नहीं लगा, 180, 180 पे सेम एन बन गया अभी देखो, ठीक है, एन बन चुका है जैसा आप कैपिटल एन लिखते हो, और लेकिन मेरी ये ओरिजिनल पोजीशन नहीं है, ठीक है, मैं अभी अभी पूरा 360 का चक्कर कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन फिर भी एन बन गया, एक बार बना है, थोड़ा और रोटेट करते हैं, 270 पे नहीं बना, लेकिन पूरा चक्कर कंप्लीट हो गया, वापस डॉट वहीं पहुंच गया, फिर से एन नजर आया, मतलब ये दो, एक चक्कर कंप्लीट होने में दो बार सेम नजर आता है, तो इसमें Rotational Symmetry है, तो हम यहाँ लिखेंगे यस। तो ये मैंने आपकी टेबल कंप्लीट करवा दिया कि आपको अल्फ़ाबेट्स की बतानी थी। अगर इसके अलावा भी आपसे पूछता है कि Rotational Symmetry किस लेटर में है या किस लेटर में नहीं है, तो आप लेटर कट करना और वहाँ से देख लेना। नेक्स्ट हम करते हैं Worksheet number two, worksheet number two complete start करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, name two figures having both line symmetry and rotational symmetry. मुझे दो फिगर्स बतानी हैं जिसमें लाइन सिमेट्री और Rotational Symmetry दोनों आ जाएं। तो मैंने यहाँ पर आप देखो, इससे पहले मैंने आपको एग्जांपल दिया था कि ये जो स्क्वायर है और सर्कल, स्क्वायर और सर्कल आपकी ऐसी टू फिगर्स होती हैं जिसमें line symmetry and Rotational Symmetry दोनों ही आ जाती हैं। तो आप यहाँ लिखोगे स्क्वायर एंड सर्कल। ये तो आपसे फिगर्स पूछी गई, अगर आपसे एग्जाम्पल पूछ लें, हाँ, बस यही लिख देना, इसमें यही चल जाएगा। Make cut outs of the shapes given in column one, complete the given table. अब आपको ये टेबल भी कंप्लीट करनी है। सबसे पहले हमारे पास है स्क्वायर। स्क्वायर में आपको ऑर्डर ऑफ रोटेशन और एंगल ऑफ रोटेशन बताना है। स्क्वायर मैंने आपको करवाया भी था पहले, ठीक है। स्क्वायर में मैं आपको यहाँ बना के भी दिखा देती हूँ। यहाँ देखें, जैसे स्क्वायर था, अब इसमें आपको बताना है ऑर्डर ऑफ रोटेशन। तो अब आप यहाँ पर देखें, ये इस तरीके से भी आप बना सकते हो कि आपने पहले एक स्क्वायर बनाया, यहाँ पर लेटर लिख दिए A B C D, alphabets लिख दिए। जब आपने इसको 90 डिग्री पे रोटेट किया, 90 पे, तो आप 90 डिग्री जब रोटेट करोगे तो ए यहाँ से यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट में यहाँ आएगा, फिर यहाँ और फिर वापस यहाँ पर आया, फिर यहाँ आया, फिर यहाँ और फिर वापस। तो ये ओरिजिनल पोजीशन, उसके बाद एक दो तीन और चार बार सेम नज़र आता है। तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन फोर और एंगल ऑफ रोटेशन कितना हो जाएगा, three sixty divided by four, ninety degree. आप सेम ऐसा बना लेना, यहाँ से दिखाना कि नाइन्टी नाइन्टी डिग्री पे चेंज कर रहे हो, पहली बार, दूसरी बार, तीसरी और ये फोर्थ टाइम। अब मैं यहाँ पर आपको ये इन्होंने बोला मेक कटआउट्स, कटआउट्स का मतलब है ऐसे पे, आपको पेपर कटिंग करनी है, उसके बाद देखना है, ठीक है। अब ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, यहाँ पर ये, ये फर्स्ट, ये राइट कॉर्नर पर मैंने पी लिखा है। मैंने इसको देखो, आप याद रखना कि स्क्वायर नज़र आना चाहिए आपको। क्या अभी स्क्वायर नज़र आ रहा है? नहीं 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 नहीं। नाइन्टी डिग्री रोटेट हो गया, पहली बार स्क्वायर नज़र आया, दूसरी बार स्क्वायर नज़र आया, तीसरी बार, और फिर ये हो गया आपका फोर्थ टाइम, पी वापस अपनी उसी जगह आ गया। तो ये चार बार सेम नज़र आया है, तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना होगा, फोर, ठीक है। ऑर्डर ऑफ रोटेशन आएगा फोर। अब हमें बताना है एंगल ऑफ रोटेशन। तो कंप्लीट आपका वन टर्न होता है थ्री सिक्सटी का, उसको आप डिवाइड कर देना जितना आपका ऑर्डर ऑफ रोटेशन आए, फोर से डिवाइड कर दो तो ये आपका आ जाएगा नाइन्टी डिग्री। तो फर्स्ट पार्ट में एंगल ऑफ रोटेशन आपका आता है नाइन्टी डिग्री। ये Worksheet-2 है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास रेक्टेंगल। यहाँ पर आप इक्विलेटरल ट्रायंगल और लिख देना, ठीक है, यहाँ पर और लिख दो इक्विलेटरल ट्रायंगल।
ठीक है, मैंने आपको तीन बता दिया, आपको जो भी याद रहे आप लिख देना पेपर में। नेक्स्ट है हमारे पास रेक्टेंगल। मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल बना रखा है, मैं आपको दिखा देती हूँ। ठीक है, ये रेक्टेंगल है। मैंने यहाँ पर इस जगह, मैंने यहाँ पर पी ही लिख देते हैं, कोई बात नहीं, कुछ भी लिख सकते हैं। मैंने पी लिखा है, ठीक है, ये इसका सेंटर ऑफ रोटेशन यहाँ पर, ये इसका सेंटर ऑफ रोटेशन हो गया। अब आप याद रखना यहाँ पर इस जगह पर, यहाँ, ठीक है, मैंने 90 डिग्री पे जब इसको रोटेट किया, ये 90 डिग्री रोटेट हुआ, क्या वैसा ही रेक्टेंगल नजर आया? नहीं। फिर 90 और रोटेट किया तो देखो वैसा का वैसा रेक्टेंगल है जैसे फर्स्ट पोजीशन में था। तो एक बार सेम नज़र आया है, ये 270 पे टर्न हो गया, फिर भी सेम नज़र नहीं आ रहा, ये वापस आपका चक्कर कंप्लीट हो गया। तो दो बार सेम नज़र आया तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आ जाएगा? टू। ठीक है, आप और angle of rotation 360 divided by two कर दोगे तो ये आ जाएगा 180 डिग्री। अब आप इसका अगर फिगर में ऐसे ड्रॉ करके दिखाना चाहो तो ऐसे बनेगा। ये इसकी फर्स्ट पोजीशन होगी, 90 डिग्री पे जब आप रोटेट करते हो तो यहाँ ऐसे हॉरिजॉन्टल से एक आ जाता है, फिर वर्टिकल, अगेन फिर हॉरिजॉन्टल बनेगा, अगेन फिर वर्टिकल और फिर हॉरिजॉन्टल। आप रोटेशन कर देना ए, अगली बार ए यहाँ से देखो, आप याद रखना ए यहाँ से जब इसको आ, देखो जहाँ मैंने पी लिखा हुआ है, चलो ए बना देते हैं इसका, ठीक है, ए ऐसे है, जब 90 डिग्री पे रोटेट होगा तो ए यहाँ पर आ जाएगा, यहाँ पर आ गया, फिर से एक बार और 90 रोटेट करोगे तो यहाँ चला जाएगा इस नीचे वाले पॉइंट पे, मतलब यहाँ पर आ गया, ये हो गया, फिर से 90 रोटेट करोगे यहाँ पर चला जाएगा और अगेन यहाँ पर। तो यहाँ से देखो यहाँ पर सेम पोजीशन नहीं है 90 पे, लेकिन जब फिर से 90 करते हो मतलब टोटल 180 पे आपकी सेम बनती है, ठीक है, और फिर से 180 होता है फिर सेम बनेगी, तो एंगल ऑफ रोटेशन कितना आएगा 180। नेक्स्ट है हमारे पास पैरेललोग्राम। अब मैं अब आपको इस तरीके से नहीं बना के दिखाऊंगी, ठीक है, क्योंकि अब हमें सिंपल कटआउट्स ही बनाने थे, तो मैं कटआउट्स की हेल्प से ही आपको दिखा दूंगी। यह है पैरेललोग्राम, ठीक है, आपका ऐसे भी ये पैरेललोग्राम, ये इसका सेंटर ऑफ रोटेशन, यहाँ पर मैं, यहाँ पर मैं इसमें ए लेटर लिख रही हूँ, ठीक है, यहाँ पर इससे यहाँ पर फिक्स किया, ये पेंसिल वैसे चल गई है मेरे से, ठीक है, यहाँ से देखें, यहाँ फिक्स करें, याद रखना राइट कॉर्नर पे ए लिखे, लिखा होना चाहिए, तब वो आप, ये ओरिजिनल पोजीशन है आपकी, ठीक है। और पैरेललोग्राम जैसा आपको नज़र आ रहा है, लेंथ ज़्यादा नज़र आ रही है, ठीक है, और ये वाली साइड इसकी छोटी है, ठीक है, ऐसा नज़र आना चाहिए। 90 डिग्री हो गया, नहीं सेम नज़र आया, 180 पे सेम नज़र आ रहा है, ठीक है, एक बार सेम नज़र आया, 270 पे फिर से ऐसे वर्टिकल खड़ा हो गया, नहीं सेम नज़र आया, और 360 पे वापस ए वहीं पर पहुँच गया, तो दो बार सेम नज़र आया, तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन टू और angle of rotation 360 divided by two, 180 degree. तो आप याद रखना रेक्टेंगल और पैरेललोग्राम में सेम होता है, ऑर्डर ऑफ रोटेशन भी और एंगल ऑफ रोटेशन भी। नेक्स्ट है हमारे पास इक्विलेटरल ट्रायंगल। इक्विलेटरल ट्रायंगल का मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ, ठीक है, यहाँ पर ये इसका सेंटर ऑफ रोटेशन, मैं यहाँ ऊपर वाले पॉइंट पर ए लिख देती हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने किया, ठीक है। अब आप यहाँ पर देखना, नहीं सेम नज़र, याद रखना ट्रायंगल जैसे आप इक्विलेटरल बनाते हो, मैंने सेम वैसी बना रखी है। ऊपर एक वर्टेक्स आपका बिल्कुल ऊपर आना चाहिए। क्या ऊपर पहुँचा है? नहीं पहुँचा, नहीं पहुँचा, नहीं पहुँचा, अब पहुँचा। एक बार सेम नज़र आया, दोबारा सेम नज़र आया, और फिर ए वापस पहुँच गया और तीन बार सेम नज़र आ चुका है। ठीक है, दोबारा से बता देती हूँ, ये ओरिजिनल पोजीशन है, यहाँ पर है, पहली बार ट्रायंगल बन गई सेम, दूसरी बार ट्रायंगल बन गई और फिर तीसरी बार बन गई। तो यहाँ पर ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आया है? थ्री। तो एंगल ऑफ रोटेशन आ जाएगा three sixty divided by three. मतलब अभी देखो हमें यहाँ पर नहीं पता चल रहा था कि कितने का एंगल है, तो पहले ऑर्डर ऑफ रोटेशन फाइंड करके तो टोटल जो आपका वन टर्न होता है थ्री सिक्सटी डिग्री एंगल, उसको ऑर्डर ऑफ रोटेशन से डिवाइड कर दो तो आपका एंगल ऑफ रोटेशन आ जाएगा वन ट्वेंटी डिग्री। नेक्स्ट है हमारे पास रेगुलर हेक्सागन। यहाँ पर एक चीज़ और आप याद रखो, देखो इसके लिए बहुत अच्छा एक पॉइंट है। आप ये देखो, पहले मुझे बताओ इनमें से कौन कौन सी फिगर्स हैं जो रेगुलर हैं। तो नेक्स्ट यहाँ पर देखिए रेगुलर हेक्सागन, पहले हम देखते हैं कि इनमें से रेगुलर फिगर्स कौन कौन सी होती हैं। स्क्वायर की सभी साइड्स और सभी एंगल बराबर होते हैं तो ये भी रेगुलर है। रेक्टेंगल रेगुलर नहीं है क्योंकि उसकी लेंथ ब्रेड्थ अलग अलग होती है। पैरेललोग्राम में भी लेंथ और उसकी ब्रेड्थ वो अलग अलग हो जाएँगी, तो ये रेगुलर नहीं है। इक्विलेटरल ट्रायंगल भी आपकी रेगुलर फिगर होती है क्योंकि उसमें सभी साइड और सभी एंगल कैसे होते हैं, बराबर। ठीक है, रेगुलर हेक्सागन में तो इन्होंने रेगुलर वर्ड यूज़ ही कर दिया। तो जो आपकी रेगुलर फिगर्स होती हैं तो जितनी उसमें साइड्स होती हैं उसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन भी उतना ही आता है। स्क्वायर में फोर साइड्स हैं तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन फोर आया है। इक्विलेटरल ट्रायंगल में तीन इक्वल साइड्स होती हैं तो उसका थ्री ही आया आपका ऑर्डर ऑफ रोटेशन। तो रेगुलर हेक्सागन में उसकी सिक्स साइड्स होती हैं तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना बनेगा, सिक्स, और एंगल ऑफ रोटेशन कितना आ जाएगा, three sixty divided by six, sixty degree. अब मैं आपको बता देती हूँ, अगर आपको इसकी हेल्प से बताऊँ तो कैसे करोगे। अब आप यहाँ देखो, यहाँ पर मैंने डॉट लगा दिया, ठीक है। आप याद रखना ऊपर आप कैसे हॉरिजॉन्टल लाइन, जब आप हॉरिजॉन्टल बनेगा तो उसको मैंने ओरिजिनल पोजीशन माना है, ठीक है। रोटेट करेंगे, एक बार रोटेट किया सेम नज़र आ गया, दूसरी बार सेम नज़र आया, फिर third time, fourth time, fifth time और ये सिक्स टाइम, और वापस डॉट अपनी जगह पहुंच गया। तो सिक्स टाइम नज़र आया था और हमें तो सीधा पता है रेगुलर वर्ड लिखा हो तो हेक्सागन में छः साइड है तो हम तो सीधा सिक्स लिख देंगे। नेक्स्ट है सर्कल, ऑर्डर ऑफ रोटेशन अब हमें इसका बताना है। नेक्स्ट है हमारे पास सर्कल। अब सर्कल में हमें इसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन फाइंड करना है, तो अब आप यहाँ देखें जैसे सर्कल है, ठीक है, ये इसका सेंटर ऑफ रोटेशन, मान लीजिए मैं इसकी ये ओरिजिनल पोजीशन कर देती हूँ, मतलब मैंने यहाँ डॉट लगा दिया।
अब आप यहाँ से देखो 360 का मतलब जब घूम के ये डॉट आपका यहीं पर आ जाएगा। आप जरा सा रोटेट, देखो अब सर्कल नज़र आ रहा है ना, मैंने थोड़ा सा रोटेट किया फिर से सर्कल ही बना हुआ है, कुछ चेंज तो ना, सर्कल तो सर्कल ही नज़र आ रहा है। अब फिर वैसे ही सर्कल नज़र आ रहा है, मतलब हर जगह मैं जरा जरा सा भी चेंज कर रही हूँ तो सर्कल वैसे का वैसा नज़र आ रहा है। तो ऑर्डर ऑफ रोटेशन का मतलब क्या है, 360 कंप्लीट होने से पहले कितनी बार नज़र आएगा। आप जरा सा भी एंगल नज़र चेंज करोगे तो भी सर्कल तो सर्कल ही रहेगा। मतलब 360 कंप्लीट होने से पहले ये जित बहुत बार सेम नज़र आएगा, मतलब हम उसको काउंट नहीं कर सकते कितनी बार नज़र आएगा सेम। तो इसका ऑर्डर ऑफ रोटेशन कितना आ जाएगा, इनफाइनाइट। नेक्स्ट है angle of rotation. Angle of rotation का मतलब होता है कि कितने डिग्री का एंगल चेंज करें और वो सेम पहले जैसी पोजीशन नज़र आ जाए। अब आप चाहो तो देखो मैंने यहाँ पर यहाँ 90 पे ले आई तो भी सर्कल बन रहा है, ठीक है, वापस ले गई। मैंने 1 डिग्री का एंगल चेंज किया तो भी वो तो उतना ही है। मैंने 30 डिग्री का एंगल चेंज कर दिया तो भी वो सेम है। मतलब वो तो बिल्कुल किसी भी एंगल पे सर्कल सर्कल ही नज़र आता है। तो यहाँ पर आ जाएगा एवरी एंगल, एवरी एंगल लिख लो या एनी एंगल लिख लो, एंगल ऑफ रोटेशन उसका कोई भी आ जाएगा, जितने भी एंगल पे रोटेट करोगे वो सेम वैसा ही नजर आएगा। तो angle of, angle of rotation every angle. Semi circle में क्या होगा, तो अब हम यहाँ ले लेते हैं सेमी सर्कल, ठीक है, ये रहा हमारे पास सेमी सर्कल, ठीक है। आप मैं इसको एक, आपको इसका एक और मेथड बताती हूँ कैसे करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने ये सेमी सर्कल लिया, आप इसकी बाउंड्री बाउंड्री के साथ लाइन लगा दो, ठीक है। ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है, देखो जैसा मेरा यहाँ पर है वैसे ही है। मतलब अगर ये ओवरलैप करेगा तो वो मतलब अपना सेम उसी पोजीशन पे होगा। अब मैंने यहाँ इधर ऐसे डॉट लगा दिया कि ये इसकी ओरिजिनल पोजीशन है। अब हम इसको रोटेट करते हैं, रोट मतलब अगर वो नीचे वाली चीज़ को ओवरलैप करेगा, देखो नीचे आपको नहीं दिख रहा कि इसके मैंने सेम ऐसा बना रखा है। अब मैं थोड़ा भी चेंज करती हूँ तो वो मतलब ओवरलैप नहीं करता, ठीक है। देखो यहाँ से मेरे को नीचे वाला सेमी सर्कल नज़र आने लग गया। जब ओवरलैप करे तब आप काउंट करना कि उसमें एंगल ऑफ रोटेशन बनेगा, मतलब वहाँ पर ऑर्डर ऑफ रोटेशन आएगा। तो यहाँ से देखो मैं उसको रोटेट कर रही हूँ लेकिन ओवरलैप तो नहीं कर रहा, ओवरलैप तो नहीं कर रहा, मुझे तो नीचे से वो नज़र आने लग गया, ठीक है। तो अब आप यहाँ से देखो जब उसने पूरा एक चक्कर कंप्लीट कर लिया तब ओवरलैप किया, मतलब वन राउंड कंप्लीट होने पर, तो सिर्फ एक चक्कर कंप्लीट होने पर एक बार नज़र आया, तो उसमें ऑर्डर ऑफ रोटेशन वन ही बनेगा। और एंगल ऑफ रोटेशन कितना आएगा, three sixty divided by one, three sixty degree. तो यहाँ पर आपकी Worksheet-2 कंप्लीट हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। Thank you so much.